आप देख रहे हैं BLUE TIGER NEWS CHANNEL। हमेशा देखिए आपका हमसफर, आपका साथी, BLUE TIGER NEWS CHANNEL।
दोस्तों, सप्रेम जय भीम। हम हैं एडवोकेट सुधीर एस तायडे, संचालक तथा मुख्य संपादक, BLUE TIGER NEWS CHANNEL, Amravati, Maharashtra. सबसे पहले BLUE TIGER NEWS CHANNEL के कार्यक्रमों को नियमित रूप से देखने वाले भारत के तमाम दर्शकों का तथा BLUE TIGER NEWS CHANNEL के कार्यक्रमों को नियमित रूप से सुनने वाले भारत के तमाम श्रोताओं का हम एडवोकेट सुधीर एच तायडे स्वागत करते हैं और आप सबको धन्यवाद देते हैं। दोस्तों, KAVITA HAMARI, KAVITA HAMARI इस सेगमेंट में हाल ही में ही हमने जो एक हिंदी कविता लिखी है, इस हिंदी कविता को आज हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं और हमारी हिंदी कविता आज हम आपको पढ़कर सुनाने जा रहे हैं। हमारे कविता का शीर्षक है, जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है। जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है। जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है। किसने, किसने छीन ली है, किसने छीन ली है अवाम से जीने की साँसें। किसने छीन ली है अवाम से जीने की साँसें। जिंदे शरीर को बेजान बदन किसने बनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। कल रो रहे थे हम अपने अजीज के मौत पे, कल रो रहे थे हम अपने अजीज के मौत पे, हमारे मातम के दौरान, हमारे मातम के दौरान यहाँ किसने जश्न मनाया है। हमारे मातम के दौरान यहाँ किसने जश्न मनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। कौन करना चाहता है यहाँ लाशों पे हुकूमत। कौन करना चाहता है यहाँ लाशों पे हुकूमत। लाशों पे सल्तनत खड़ी करने का मन किसने बनाया है। लाशों पे सल्तनत खड़ी करने का किसने मन बनाया, बनाया है। इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है। हम तो बेखौफ जी रहे थे अपनी जिंदगी मजे से, हम तो बेखौफ जी रहे थे अपनी जिंदगी मजे से, ये दहशत भरा हुआ जीवन किसने बनाया है? ये दहशत भरा हुआ जीवन किसने बनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? चारों तरफ नजर आ रहे हैं सिर्फ ढेर लाशों के, चारों तरफ नजर आ रहे हैं सिर्फ ढेर लाशों के। जलती हुई चिताओं से, जलती हुई चिताओं के धुओं से गंदा गगन किसने बनाया है? जलती हुई चिताओं के धुएं से गंदा गगन किसने बनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? कौन जिम्मेदार है हमारे मुल्क के तबाही के लिए? कौन जिम्मेदार है हमारे मुल्क के तबाही के लिए? हमारे मुल्क के अमन का चमन, हमारे मुल्क के, हमारे मुल्क का अमन का चमन किसने जलाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? किसने इस मुल्क को बना दिया है एकदम कंगाल? किसने इस मुल्क को बना दिया है एकदम कंगाल? इस अमीर मुल्क को किसने, इस अमीर मुल्क को निर्धन किसने बनाया है? इस अमीर मुल्क को निर्धन किसने बनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? गमों की आग की बारिश किसने की इस मुल्क पे? गमों के आग की बारिश किसने की इस मुल्क पे? जख्मों का दर्द पहनकर, जख्मों का दर्द पहनकर भजन किसने सुनाया है? जख्मों का, जख्मों का लिबास पहनकर भजन किसने सुनाया है? भजन, भजन किसने सुनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? हमारे जिंदा उम्मीदों का बेरहमी से किसने किया कत्ल? हमारे जिंदा उम्मीदों का किसने किया बेरहमी से, बेरहमी से कत्ल? हमारे जिंदा खुशियों को दफन किसने किया है? हमारे जिंदा खुशियों को दफन किसने किया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है?
जहर की बूंद नहीं थी यहाँ की हवा में, जहर की एक बूंद भी नहीं थी यहाँ के हवा में। ये जहरीला वातावरण किसने बनाया है? ये जहरीला वातावरण किसने बनाया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने बनाया है? कब्रिस्तान में चारों तरफ था सिर्फ बसेरा अंधेरे का। कब्रिस्तान में चारों तरफ था सिर्फ बसेरा अंधेरे का। चिताओं के आग से, चिताओं के आग से कब्रिस्तान को रोशन किसने किया है? चिताओं के आग से कब्रिस्तान को रोशन किसने किया है? इस मुल्क को मुर्दों का मुल्क किसने किया है? जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है? जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है? जिंदगी को लाश का कफन किसने पहनाया है? तो दोस्तों, यह थी हमारी वास्तववादी हिंदी कविता। यह कविता हमने हाल ही में ही लिखी है और यह हिंदी कविता आज KAVITA HAMARI इस सेगमेंट में हमने प्रस्तुत की है, हमने आज पेश की है और हमने यह कविता आज आपको पढ़कर सुनाई है। दोस्तों, यह हमारी हिंदी कविता, वास्तववादी कविता आपको कैसे लगी? आप अपनी प्रतिक्रिया हमारे फेसबुक अकाउंट पे, हमारे व्हाट्सएप पे, हमारे ट्विटर अकाउंट पे, हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे ज़रूर ज़रूर भेज सकते हो। आप सबके प्रतिक्रियाओं का हमें बड़ा बेसब्री से इंतज़ार है। अब हमें एडवोकेट सुधीर एच तायड़े को इजाज़त दीजिए। अगली बार KAVITA HAMARI, KAVITA HAMARI इस सेगमेंट में अगली बार हम आपसे फिर रूबरू होंगे हमारी एक नई हिंदी कविता के साथ। जय शिवराय, जय भीमराय, जय महाराष्ट्र, जय हिंद, जय संविधान। धन्यवाद।
जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं। जिस राख से बारूद बनता है उसे BLUE TIGER CHANNEL कहते हैं।